हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस अंक में हम बात करेंगे कि Vrishchik rashi के जातक फैब के महीने में क्या विशेष उपाय करें। उपाय हम आपको बताएंगे, उन्हें नोट डाउन कर लीजिएगा और उन उपायों को श्रद्धा के साथ करने का प्रयास करें ताकि हमारे जीवन में सुख शांति आ सके। साथ ही मैं ये भी बता देता हूँ और कौन-कौन इन उपायों को कर सकता है, सुनिएगा। जिन जातकों की जन्म से Vrishchik rashi है यानी कि Scorpio है वो उपाय करें। जिनका वृश्चिक लगन है वो भी ये उपाय कर सकते हैं। और पुकारते नाम से जिनकी ये राशि बनती है जन्म के पहले अक्षर से या बोलते नाम के पहले अक्षर से, वो ये उपाय कर सकते हैं। हमें अपनी राशि से संबंधित उपाय प्रतिदिन करने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि प्रतिदिन ग्रह चेंज नहीं होते हैं। यदि हम महीने में हर सप्ताह या केवल पंद्रह दिन में भी अपनी राशि से संबंधित उपाय कर लेते हैं तो हमें विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। इस महीने ग्रहों का क्या परिवर्तन है आप वो भी देख लीजिएगा, क्योंकि जब ग्रह बदलते हैं तभी जीवन में कुछ बदलाव आता है। रोज रोज इसीलिए हमें राशि के उपाय करने की ज़रूरत नहीं है। सूर्य तेरह फरवरी को राशि बदलेंगे और वो कुंभ राशि में आ जाएंगे। मंगल बाईस फरवरी को राशि बदलेंगे, यानी कि इक्कीस दिन कोई राशि नहीं बदल रहे हैं, महीने के अंत में जाके राशि बदलेंगे, वृषभ में आएंगे। बुध चार तारीख की संध्या के बाद, चार फरवरी के बाद यानी कि मकर राशि में आ जाएंगे और महीना भर मकर में रहेंगे, यानी कि मकर राशि में। बृहस्पति अभी मकर में है, मकर में रहेंगे। बृहस्पति का इस महीने कोई राशि परिवर्तन नहीं है। शनि मकर में है, शनि का कोई राशि परिवर्तन नहीं है। राहु वृषभ में है, राहु का कोई राशि परिवर्तन नहीं है। शुक्र की जरूर बात कर लेता हूँ, इक्कीस फरवरी को बदलेंगे वो भी, और वो भी कुंभ राशि में चले जाएंगे। तो कहने का भाव मेरे मेरे साधकों, मेरे दर्शकों, आपकी राशि पर प्रभाव ग्रहों के बदलने से आता है, जीवन पर प्रभाव। इसीलिए जो हम उपाय बता रहे हैं वो आपको वीकली बता रहे हैं, आप वीकली वो उपाय जरूर कीजिएगा। और आपकी राशि के स्वामी कौन है? मंगल हैं। मंगल भी बाईस फरवरी को चेंज होंगे, जो कि वृषभ राशि में जाएंगे, फिलहाल मेष राशि में चल रहा है। अब देखिएगा, कुछ तारीखें भी ऐसी होती हैं जिन तारीखों में थोड़ा सा हमें सावधानी से काम लेना चाहिए। वो तारीखें कुछ अशुभता ले आती हैं कई बार जीवन में। तारीखें नोट करें, चार फरवरी, पाँच फरवरी, तेरह फरवरी, बाईस फरवरी और तेईस फरवरी।
फालतू किसी से बहस मत कीजिएगा, वाद विवाद मत कीजिएगा, सेहत का ध्यान रखिएगा। ये महीने, इस महीना फेब के में वायु रोग, सिरोपीड़ा और घुटनों में दर्द हमें बन सकता है। व्यर्थ का कलह क्लेश, पारिवारिक मानसिक उलझने हमें तंग कर सकती हैं। यात्रा और चोर भय, यात्रा में चोर भय का ध्यान रखें। शत्रु, गुप्त शत्रु से सावधान रहें और ख़ास तौर से पैसे के लेन देन में इस महीने थोड़ी सतर्कता अवश्य बरतें। कब क्या होगा भगवान से बेहतर कोई नहीं जानता, लेकिन हमेशा अच्छा हो उसके लिए हम कुछ उपाय कर सकते हैं। आइए अब मैं आपको उपाय की बात करता हूँ। आपकी राशि है Scorpio, स्वामी है मंगल। मंगल बहुत प्रभावी ग्रह हैं, त्वरित फल देने वाले ग्रह हैं। हमें फरवरी के दो मंगलवार मंदिर जाएं, हनुमान जी को दो नुकदी के लड्डू चढ़ाएं, उन्हीं के श्री चरणों में बैठ करके बजरंग बाण, हनुमान चालीसा या हनुमत पंजर स्तोत्र किसी का भी एक का पाठ कर लेना चाहिए। नहीं तो दो मंगलवार अपने ही घर में शाम को बैठ करके धूप दीप हनुमान जी को अर्पण करें, पांच बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लें और एक बार एक माला ओम राम रामाय नमः, है ना, हम लिख देते हैं, आप देख लीजिए उसे, ओम राम रामाय नमः, फिर देखें ओम राम रामाय नमः। इस मंत्र की एक माला दो या तीन मंगलवार करेंगे, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। रात को सोते समय हम जब सोएं तो एक तांबे का सिक्का हाथ में ले लें या लाल गुलाब का फूल हो उसे हाथ में ले लें और तीन बार ओम मंगलाय नमः बोल करके तकिए के नीचे रख करके दो या तीन मंगलवार सोएं। ऐसा करने से अच्छी नींद आती है, नींद की बीमारियां दूर होती हैं, स्वप्न में नींद में डर जाना, चौंक जाना ये दूर होता है और नेगेटिव ऊर्जा हमारे पास नहीं आती है। ऐसा फरवरी में हम दो तीन मंगलवार ज़रूर करें। अगले दिन उस फूल को कहीं भी गमले गुमले में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तांबे का सिक्का है, जहाँ से लिया वहाँ रख सकते हैं। दिन में हम अपने भोजन में कोई लाल फल, लाल मिठाई प्रयोग में ज़रूर लाएं। मस्तक के ऊपर लाल तिलक ज़रूर लगाएं। और जैसे गुड़ की रेवड़ी होती है, गज्जक होती है या कोई भी ऐसी चीज़ होती है, गर्म भी होती है ठंडी के उसमें, जैसे भाई हम उत्तरी भारत की बात करें तो इधर तो ठंड है ना, या कहीं पर भी आप लाल फल, लाल मिठाई, तिल की मिठाई, रेवड़ी, गज्जक आदि आप अपनी शक्ति के हिसाब से, अपनी पॉकेट के हिसाब से थोड़ा बहुत ज़रूर बांटिएगा। गुड़ का दान करना जिनकी Vrishchik rashi है उनके लिए बहुत अच्छा रहता है, चाहे आप गौशाला में जाकर के दें या कहीं किसी को दे सकते हैं। लाल फल देना, लाल वस्त्र देना भी बहुत शुभ रहता है हमारे लिए। तो इन्हीं उपायों में से जो भी आपको अच्छा लगे एक दो उपाय ज़रूर करने का आप लोग प्रयास करें।
मार्च के कुछ अलग उपाय रहेंगे तो उन्हें करने का भी प्रयास ज़रूर करना। और आप सबके लिए खुशखबरी है, जो साधक free of cost without fee ज्योतिष सीखना चाहते हो तो हमने एक ज्योतिष की कक्षाएं प्रारंभ की हैं, ज्योतिष पाठशाला, आओ ज्योतिष सीखें। हर संडे, एवरी संडे सुबह सात बजे एक कार्यक्रम ज्योतिष सिखाने का आता है हमारा, उसमें आप बहुत कुछ सीख सकते हैं ज्योतिष में और गहराई में उतर सकते हैं, तो वो कार्यक्रम भी देखते रहिए। जिन साधकों के पास नौमुखी के नौ रुद्राक्ष हों तो आपके लिए नौमुखी का नौ रुद्राक्ष पहनना भी बहुत अच्छा रहता है। शिव परिवार रुद्राक्ष पहनना भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहता है। जिनके पास मंगल यंत्र हैं, घर में मंगल यंत्र रखें, धूप दीप करते रहें तो भी श्रेष्ठ लाभ की प्राप्ति अवश्य होती है। और इसी के साथ एक बात और मैं आपको बता दूं कि मंगलवार के दिन आप लोग प्रयास करें बिल्कुल भी नॉनवेज ना लिया करें। हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के बारह की बारह राशियों के उपाय फरवरी के बताए हैं। हो सकता है आपके परिवार में किसी की कोई और राशि हो तो वो भी अपनी राशि के उपाय सुन करके कर सकते हैं। आशा करता हूँ आज के इस अंक से किसी न किसी को लाभ जरूर प्राप्त होगा। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
जहाँ तक मेरा व्यक्तिगत अनुभव रहा है, मैं फर्श पर पड़ा था, आज गुरुजी की कृपा से अर्श पर हूँ। गुरुजी ने एक मंत्र मैं जब मैं जब पहली बार मिला था तो मैं ऐसी परिस्थिति में गिरा हुआ था कि मेरे मेरे को ये लगता था कि मैं जिधर भी जाऊँ मेरे तरफ एक तरफ कुआँ एक तरफ खाई वाली स्थिति मेरे साथ थी। और गुरुजी ने एक वहाँ उस वक्त तो मेरे को दो मंत्र दिया कि इसका आप पाठ शुरू करो और दो दान करने दो दान की सामग्री बताई थी और उसको मैंने शुरू किया और उसके बाद से उस वक्त से लेकर आज तक मैं फिर जिस स्थिति में था वो पीछे मुड़कर मैंने नहीं देखा।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।